Good morning students, EAD ONLINE CLASSES के ऑनलाइन पोर्टल में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि डेली आप लोगों की क्लास होती है जो कि आप लोगों की साढ़े सात बजे रहती है, जिसमें हम लोग बदलाव सीरीज को यहाँ पे कर रहे हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें तो आज हम लोग प्रैक्टिस सेट वन को कर रहे हैं, जिसमें हम लोग SSC-JE और यूपी ट्रिपल SSC-JE को हम लोग बेसिकली यहाँ पे टारगेट कर रहे हैं। तो सभी स्टूडेंट्स एक बार क्लास को शेयर कर दें। आते ही आप लोगों ने अपनी प्रेजेंस को मार्क करना है, आप लोगों ने वीडियो को लाइक जरूर करना है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। देखो इलेक्ट्रिसिटी की थोड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे फेस करनी पड़ी है, ठीक है, फिर भी आप लोगों की क्लास को कंटिन्यू रखा जा रहा है। और यूके ट्रिपल SSC-JE स्टूडेंट्स का यही रिस्पॉन्स था कि काफी इजी पेपर था। यहाँ तक कि अगर हम बात करें तो हम लोग काफी अच्छे लेवल के क्वेश्चंस कर रहे थे, वहाँ पे बहुत ही इजी टू मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे गए थे। तभी मैं आप लोगों से कहती हूँ कि हर टाइप के क्वेश्चंस करना बहुत जरूरी है। ये डिपेंड करता है कि आप लोग किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। यूके ट्रिपल एसएससी में बहुत ही बेसिक लेवल के क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे थे, जिन्होंने अच्छे से पढ़ाई करी थी उनके लिए तो काफी अच्छा पेपर गया है, फुल के फुल अटेम्प्ट भी करे हैं काफी स्टूडेंट्स ने। चलिए तो सभी स्टूडेंट्स एक बार क्लास को शेयर कर दें, देन उसके बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। तो देखो आप लोगों को पता है कि तीन सेशन आप लोगों के ऑलरेडी सिविल इंजीनियरिंग के चल रहे हैं, जो कि एक मॉर्निंग में साढ़े सात बजे आप लोगों का चल रहा है। देन उसके बाद अगर हम बात करें तो शाम को आप लोगों का सात और आठ बजे आप लोगों के तीन प्रैक्टिस सेट चल रहे हैं। अगर आप लोग तीन घंटे भी अच्छे से प्रैक्टिस सेट को कर लेते हैं तो भी आप लोगों के लिए काफी बेनिफिट्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे। यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करें तो SSC-JE का फुल सिलेबस का कोर्स, इसमें आप लोगों की टेक्निकल रीजनिंग, जीके, जीएस तीनों पोर्शन आप लोगों को इसमें देखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट हम लोग बात करें तो सब्जेक्ट वाइज कोर्सेज आप लोगों के ऑल्सो अवेलेबल, ठीक है, ये आप लोगों के अवेलेबल हैं। अगर आप पर्टिकुलर किसी सिंगल सब्जेक्ट के साथ जाना चाहते हैं तो आप लोग जा सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे, आंसर्स को मार्क करें सभी लोग फटाफट से, और सभी स्टूडेंट्स आते ही अपनी प्रेजेंस को मार्क करें। जिस भी क्वेश्चन में आप लोगों को गलती नजर आ रही है उस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट आप लोगों ने जरूर लेना है। और अभी तक जितने भी एग्जाम्स हुए हैं सारे के सारे आप लोगों के क्लास से ही क्वेश्चंस बने हैं, तो क्लास को आप लोगों ने अच्छे से अटेंड करना है। 50 मिनट्स में 50 क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पे करेंगे। तो आंसर्स मार्क करो। Value of the freeboard in canal for discharge between 30 to 150 cumecs. अगर 30 से 150 क्यूमिक का आप लोगों का डिस्चार्ज है तो फ्री बोर्ड की वैल्यू क्या होती है, आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो सोच समझ के आंसर्स करें सभी लोग, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। और मैंने आप लोगों को बोला है कि क्लास को आप लोगों ने कंटिन्यूटी में रखना है और अपनी पढ़ाई को भी, अदरवाइज फिर आप लोग वही इनिशियल पोजीशन में पहुँच जाओगे अगर आप लोगों ने बीच में पढ़ाई को ब्रेक कर दिया। इस क्वेश्चन का आंसर्स मार्क करो। सी आंसर्स कर रहे हैं 0.75 मीटर, वेरी गुड, 0.75 ही आंसर्स होना चाहिए। क्यों? देखो अप टू 5 की अगर हम बात करें तो 0.5 आप लोग जनरली फ्री बोर्ड कहते हैं।
फाइव टू टेन की अगर हम बात करते हैं कि पाँच से दस तो हम लोग कहते हैं पॉइंट सिक्स और दस से तीस, पाँच से दस और दस से तीस में अगर हम लोग बात करें पॉइंट सिक्स और दस से तीस में अगर हम बात करें तो पॉइंट सेवन फाइव आप लोग कहते हैं। लेकिन जब हम लोग बात करते हैं तीस से एक सौ पचास की तो आंसर आप लोगों का जाता है पॉइंट नाइन जीरो के साथ। और अबव वन फिफ्टी की बात करते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं कि वन पॉइंट जीरो आप लोगों का फ्री बोर्ड होता है। ये टेबल आप लोगों ने ध्यान में रखनी है। ये क्वेश्चन आप लोगों का ए के ए लेवल में आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा गया था। ए के क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन था कि 30 से 150 क्यूबिक के लिए आप लोगों का फ्री बोर्ड आप लोग जनरली कितना प्रोवाइड करते हैं। तो फ्री बोर्ड डिपेंड करता है डिस्चार्ज पे, जिस तरीके से क्वांटिटी आपको डिस्चार्ज की देखने को मिलेगी उसी तरीके से फ्री बोर्ड भी होगा। इसका मतलब आंसर आप लोगों का किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। इस टेबल को एक से दो बार आप लोग देखेंगे तो आप लोग को ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। चलिए तो सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को मार्क करें। मॉर्निंग में आप लोगों ने एक सेट लगाना है, जिससे कि और शाम को दो सेट आप लोगों ने एक घंटा खुद से भी पढ़ लोगे तो चार घंटे इनफ होते हैं। अभी आप लोगों के पेपर में टाइम भी है काफी लोगों के। Next question, manholes on sewer lines are provided for. Manholes आप लोग किस लिए प्रोवाइड करते हैं सीवर लाइंस में? पीरियोडिक क्लीनिंग के लिए, या ऑप्शन नंबर बी को मार्क करोगे सी के साथ या डी के साथ। सभी लोग आंसर्स करें। देखें तो सुमंता जी, भारती जी, संजय कुमार जी, अमन सिंह जी, अनवर जी, रिचा मिश्रा जी, मानू राजपूत जी, संजय कुमार जी, अजय कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है भाई, आप लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। और मॉर्निंग में सबसे बड़ी बात है कि आप लोग क्लास को ले रहे हैं तो आप पूरा दिन आप लोगों का बहुत अच्छे से जाएगा। अब इस क्वेश्चन को आंसर्स करो कि मैनहोल्स आप लोगों के किस लिए प्रोवाइड होते हैं। यस, पीरियोडिक क्लीनिंग के लिए। हम लोग क्लीनिंग के लिए क्या करते हैं, मैनहोल्स को प्रोवाइड करते हैं। तो आंसर्स आप लोगों का किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए के साथ आप लोगों का जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The permissible dissolve solid for drinking water as per BIS is. आप लोगों से क्वेश्चन बोला गया है कि जो ड्रिंकिंग वाटर आप लोग पानी को पीते हैं उसमें जो डिसॉल्व सॉलिड्स होते हैं उनकी परमिसिबल लिमिट क्या होती है। 200 मिलीग्राम पर लीटर, 330, 410 और 500 मिलीग्राम पर लीटर। आंसर्स क्या होना चाहिए, सभी लोग आंसर जरूर करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाएगा। एंड सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें। आंसर्स करके बताएं क्या आंसर्स होना चाहिए। तो देखो अगर ड्रिंकिंग वाटर की बात करिए, पीने के पानी के लिए, तो एक्सेप्टेबल लिमिट आप लोगों की कितनी होती है, 500 मिलीग्राम पर लीटर होती है। और अगर आपसे रिजेक्शन लिमिट पूछ दिया जाए, एक्सेप्टेबल लिमिट 500 मिलीग्राम पर लीटर और रिजेक्शन लिमिट अगर आप लोगों से पूछ दिया जाए तो हम लोग कहते हैं कि 1000 मिलीग्राम पर लीटर। तो ध्यान रखेंगे 500 पीपीएम और 1000 पीपीएम आप लोगों ने ध्यान रखना है। क्वेश्चन परमिसिबल पूछा गया है तो 500 मिलीग्राम पर लीटर आप लोगों का आंसर होगा। क्लियर है? चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर करें सभी लोग और सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें। आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर भी करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे कि if the failure of a finite slope occurs in which the failure surface passes below the toe. अब देखो टो तक अगर बोला होता तो फिर ये फेलियर का आपका क्या हो जाता, नाम अलग हो जाता। लेकिन क्वेश्चन बोला गया है कि आपका क्या है, जो भी फेलियर हम लोगों को देखने को मिल रहा है वो टो के बिलो देखने को मिल रहा है। तो ये स्लोप फेलियर है, फेस फेलियर है, बेस फेलियर है या टो फेलियर है। फटाफट से आंसर्स करो।
सभी लोग आंसर्स करें एंड सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें। जिस भी क्वेश्चन, क्वेश्चन में आप लोग मिस्टेक कर रहे हैं उस क्वेश्चन को आप लोग स्क्रीनशॉट जरूर कर लें। इस क्वेश्चन का आंसर्स बताएं सभी लोग, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। यहाँ पे देखिए तो अनवर जी, भारती जी, अजय कुमार जी, सुमंता जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ आंसर जाएगा बेस फेलियर के साथ। Very good, option number C correct answer. ध्यान रखेंगे फेलियर सरफेस पासेस अगर टो तक आप लोगों से बोला होता कि टो में आप लोगों को फेलियर देखने को मिल रहा है तो आंसर आप लोगों का किसके साथ चला जाता, टो फेलियर के साथ। अब बिलो दी टो बोला गया है तो आंसर क्या हो जाएगा, बेस फेलियर आप लोगों का आंसर हो जाएगा। फिफ्थ क्वेश्चन के साथ चलते हैं। इस क्वेश्चन को आंसर करो कि लेंथ अपॉन डायमीटर रेशियो किसके लिए बोला गया, ट्राइएक्सियल टेस्ट के लिए। आप लोगों को पता है कि ट्राइएक्सियल टेस्ट की अगर हम बात करें तो आप लोगों का क्या है, शियर स्ट्रेंथ को हम लोग कैलकुलेट करते हैं। यहाँ से ट्राइएक्सियल टेस्ट से हम लोग शियर स्ट्रेंथ को कैलकुलेट करते हैं। और अगर हम बात करें तो ये हर टाइप की soil, all type of soil के लिए हमारा क्या होता है, ये ट्राइएक्सियल टेस्ट आप लोगों का यूज होता है। ये हम लोगों ने पढ़ा है। हमें ये पता है कि यहाँ पे अगर इसके ड्रॉबैक आप लोगों को बहुत ही कम या नहीं के बराबर देखने को मिलते हैं, क्योंकि हम लोग यहाँ से pore pressure, pore water pressure को भी यहाँ से हम लोग क्या कर लेते हैं, मेजर कर लेते हैं। पोर वाटर प्रेशर को भी मेजर कर लेते हैं। इसका मतलब जो भी आपके डायरेक्ट शेयर टेस्ट के क्या होते हैं, डिसएडवांटेजेस हैं या ड्रॉबैक्स हैं, उन सबको फुलफिल कौन कर देता है, ट्राइएक्सियल कर देता है। तो आंसर्स क्या होना चाहिए, आपको पता है कि लेंथ की अगर बात करें जो यहाँ पे सिलेंड्रिकल स्पेसिमेन होता है उसकी 75 सेंटीमीटर होती है, और अगर हम इसकी बात करें डायमीटर की तो 37.5। तो अगर हम लोग इसको कैंसिल आउट करें तो अप्रोक्सीमेटली आंसर्स किसके साथ चला जाएगा, 2 के साथ चला जाएगा, और आपका आंसर्स ऑप्शन नंबर सी के साथ चला जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, तो आप लोग इस तरीके से कर सकते हो लेंथ डायमीटर रेशियो। तो किस किस का आंसर करेक्ट है, वेरी गुड भाई। तो संजय कुमार जी, भारती जी, तपस कुमार जी, काफी लोगों का आंसर करेक्ट होता हुआ, वेरी गुड। तो सभी स्टूडेंट्स आंसर जरूर करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे। In turbulent flow through rough pipes the ratio of the maximum velocity to mean velocity is. Question बोला गया है कि टर्बुलेंट फ्लो आप लोगों को देखने को मिल रहा है तो maximum velocity to mean velocity का रेशियो क्या होता है। और एक क्वेश्चन आप लोगों के यूपीपीएससी एई में ही पूछा गया था कि अगर हम टर्बुलेंट फ्लो की बात करते हैं तो टर्बुलेंट फ्लो में आप लोगों की वेलोसिटी प्रोफाइल क्या देखने को मिलती है। तो हम लोगों ने कहा था कि क्या देखने को मिलती है, आपको सभी को पता है कि लॉगरिथमिक आपकी क्या मिलती है, प्रोफाइल देखने को मिलती है। और इसी तरीके से लैमिनार फ्लो में अगर हम लोग कहें कि वेलोसिटी प्रोफाइल क्या होती है तो हम लोग कहते हैं कि पैराबोलिक शेप की आप लोगों को देखने को मिलती है। यहाँ पे क्वेश्चन बोला गया है कि maximum to mean velocity U max upon U average का रेशियो टर्बुलेंट फ्लो के लिए क्या होता है। फटाफट से आंसर्स करो। वेरी गुड, सभी लोग बी आंसर्स के साथ। क्या बी ही आंसर्स करेक्ट होगा?
देखो अगर हम U max upon U average की बात करते हैं तो हमारे पास आता है one plus one point three three under root of F आप लोगों का आता है। इसका मतलब कि जो आप लोगों का maximum velocity to mean velocity का रेशियो है वो किस पे डिपेंड करता है, फ्रिक्शन फैक्टर पे डिपेंड करता है। अब जितने भी स्टूडेंट्स दो आंसर्स कर रहे हैं, basically maximum velocity to average velocity दो होता है पाइप फ्लो के लिए, और जब हम किसकी बात करते हैं, लेमिनार फ्लो की। यहाँ पे क्वेश्चन बोला है टर्बुलेंट फ्लो, तो टर्बुलेंट फ्लो में किस पे डिपेंड करता है, dependent on the friction factor. इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। ये इंजीनियरिंग सर्विसेज का क्वेश्चन है और क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है आप लोगों के एग्जाम में। जितने भी एनसीएल एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं इन क्वेश्चन को बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लो आप लोग, क्लियर है। तो देखो लेमिनार फ्लो बोला होता तो दो आप लोगों का आंसर जाता, क्वेश्चन ने टर्बुलेंट फ्लो पूछा गया है तो U max upon U average आपका क्या हो जाएगा, one plus one point three three under root of F. तो किस पे डिपेंड करता है आप लोगों के, फ्रिक्शन फैक्टर पे डिपेंड करता है। फोर बाई थ्री को आप लोग आंसर्स नहीं मार्क करोगे। फोर बाई थ्री आप लोगों को क्या याद आ रहा है, ये याद आ रहा है आपको alpha is equal to two, beta is equal to four by three pipe flow के लिए। बीटा क्या था, मोमेंटम करेक्शन फैक्टर था। क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोला है, U max upon U average. Clear है यहाँ तक सभी लोगों को? तो सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स भी करके बताएं। और जो क्वेश्चन ये अच्छे लेवल के क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं, इनके स्क्रीनशॉट आप लोगों के पास होने चाहिए कि लास्ट टाइम में आप लोग देख पाओ। Next question, in CBR test the value of CBR is calculated at. आप लोगों को पता है कैलिफोर्निया बियरिंग रेशियो टेस्ट आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया है कि सीबीआर की वैल्यू को आप लोग कितने पेनिट्रेशंस में आप लोग क्या करते हैं, फाइंड आउट करते हैं। 2.5 mm पेनिट्रेशन, 5 mm, 7.5 या बोथ 2.5 एंड 5 mm पेनिट्रेशन। आंसर्स मार्क करो, सभी लोग आंसर्स करें एंड सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक शेयर भी करें। जहां पे आप लोग मिस्टेक कर रहे हैं उस क्वेश्चन को आप लोगों ने नोट डाउन करना है। इस क्वेश्चन का आंसर्स करो फटाफट से। देखो अगर सीबीआर की हम लोग बात करें तो हम लोग को पता होना चाहिए कि कितने एमएम का प्लंजर आप लोग यूज करते हैं। तो हमें पता है कि 50 एमएम डायमीटर का प्लंजर आप लोग यूज करते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट बातों को आप लोगों ने ध्यान रखना है कि कितना डायमीटर का प्लंजर यूज करते हो। 50 एमएम का डायमीटर का प्लंजर होता है। कितने रेट से आप लोग यहाँ पे इसको पेनिट्रेट कराते हो, तो 1.25 एमएम पर मिनट से। और क्या ध्यान रखना है, ध्यान रखना है कि 2.5 और 5 mm के पेनिट्रेशंस की अगर हम बात करते हैं तो 2.5 mm पेनिट्रेशन में 1370 केजी आप लोग कहते हैं लोड, और 5 mm के पेनिट्रेशन में बात करें तो 2055 केजी हम लोग कहते हैं। 2.5 पेनिट्रेशन में अगर हम लोग बात करें प्रेशर की तो 70 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, और 5 mm के पेनिट्रेशन में बात करें तो 105 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। इसका मतलब बोथ 2.5 एंड 5 mm पेनिट्रेशन में हम लोग क्या कराते हैं, पेनिट्रेशन कराते हैं। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर है। और देखो यूपीपीएससी यही में आप लोगों का डायरेक्ट यही क्वेश्चन था, 5 mm का पेनिट्रेशन आप लोगों का पहले से गिवन था कि इतना पेनिट्रेशन हो रहा है, आपसे बोला था सीबीआर वैल्यू को कैलकुलेट करो, तो जो भी हमारा लोड या प्रेशर जो भी हमारा क्या आ रहा है वहां पे 2.5 या 5 mm की पेनिट्रेशन से आ रहा है, अपॉन कितना हो जाता है जो भी हमारा स्टैंडर्ड यहाँ पे वैल्यूज होती हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर्स करें सभी लोग।
सारी वैल्यूज को आप लोगों ने ध्यान में रखना है जिससे कि एग्जाम में आप लोग गलती ना करें। एंड सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी मार्क करें, आप लोगों ने वीडियो को लाइक भी करना है। Next question, the instrument use for the accurate centering of the plane table surveying. Plane table surveying का प्रिंसिपल किस पे बेस्ड है आप लोगों का? पैरेललिज्म, पैरेललिज्म में है। आपको पता है कि पैरेललिज्म में आपका इसका प्रिंसिपल बेस्ड है। आप लोग क्या करते हैं, ग्राउंड में जो भी आप लोगों की लोकेशन होती है उसको आप लोग प्लेन टेबल पे लोकेट करते हैं। क्वेश्चन बोला गया है कि एक्यूरेट सेंटरिंग हम लोगों ने करनी है तो हम लोग किसको यूज करते हैं? स्प्रेड लेवल को यूज करते हो, एलिडेट को, प्लम्बिंग फॉग या ट्रफ कंपास। फटाफट से आंसर्स करो, सभी लोग आंसर्स करें आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो सभी लोग अच्छे आंसर्स के साथ ऋचा मिश्रा जी, यशवंत जी, पवन सेगल जी, अनवर जी, सुमंता जी, तपस कुमार जी, अजय कुमार जी, शानदार जी, वेरी गुड, सभी लोग बहुत बढ़िया आंसर्स के साथ। तो देखो हम यहाँ पे बात करें तो आंसर्स किसके साथ चला जाएगा? प्लम्बिंग फॉग के साथ आंसर चला जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर। स्प्रेड लेवल की बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं लेवलिंग के लिए, एलिडेट आप लोग कहते हैं कि साइटिंग के लिए, ट्रफ कंपास की बात करें तो हम लोग क्या देखते हैं, नॉर्थ साउथ आप लोगों का कहाँ पे है। तो अगर ओवरऑल अगर हम कहें तो कुछ इस तरीके से आप लोगों को देखने को मिलता है प्लम्बिंग फॉग। ये है आप लोगों का प्लम्बिंग फॉग, इससे आप लोग क्या कर रहे हैं, इस तरीके से आप लोग लगाते हैं। जो पॉइंट आपका क्या है टेबल में है, उस पॉइंट को आप लोग क्या करते हैं, ग्राउंड में प्लेस करते हैं। तो इस तरीके से आप लोग सेंटरिंग करते हैं। क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों का? चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आंसर्स मार्क करो फटाफट से। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें, सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी मार्क करें, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए? क्या बोला गया है, what is the simplest way of using plane table. Plane table को सिंपली तरीके से यूज करने के लिए हमारे पास कौन सी मेथड होती है? क्या ये रेडिएशन है, इंटरसेक्शन है, ट्राइवर्सिंग है या रिसेक्शन है? आंसर्स करें यहाँ पे कि सबसे सिंपलेस्ट मेथड आप लोग किसको बोलते हैं। यस, सिंपलेस्ट मेथड की बात करें तो आप लोगों को पता है कि सपोज आप लोगों के ग्राउंड लेवल में अगर हम लोग कहें तो कुछ इस तरीके से आप लोगों को पॉइंट्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि सपोज ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, सारे पॉइंट्स आप लोगों के विजिबल होने चाहिए। और जब इसको आप लोग टेबल में लोकेट करोगे तो टेबल में आप लोगों के कुछ इस तरीके से ये आप लोगों का ए पॉइंट है तो स्मॉल ए करके आप लोग इसको रिप्रेजेंट करोगे, ये बी पॉइंट है तो आप लोग स्मॉल बी करके, ये कैपिटल सी आप लोग का है तो स्मॉल सी, और इस तरीके से डी तो आप लोग स्मॉल डी। इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, अपनी प्लेन टेबल पे लोकेट करेंगे और सारे पॉइंट्स हमारे विजिबल होने चाहिए। ये कौन सी मेथड है, सिंपलेस्ट मेथड है जिसको रेडिएशन आप लोग कहते हैं। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर करो सोच समझ के, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। In a two-jet Pelton wheel working at full load, the jets are issuing from the nozzles so shaped as to avoid any further contraction of jets of 10 centimeter diameter. The load is suddenly reduced to 36% of the full load. आपसे क्वेश्चन बोला गया कि जेट डायमीटर क्या होगा अगर लोड 36% हो गया, पहले 100% था फिर 36 हो गया, तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है तो आप लोगों का यहाँ पे डायमीटर की वैल्यू क्या आएगी।
तो एटलीस्ट सभी लोग ट्राई करें इस क्वेश्चन को, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए। तो देखो अगर हम बात करते हैं तो आप लोगों से टू जेट पेल्टन व्हील आप लोगों से बोल दिया गया है। आपको पता है कि 10 सेंटीमीटर का डायमीटर आप लोगों को बोल दिया गया है। लोड आपका सडनली रिड्यूस हो जा रहा है, तो हमें क्या देखना है कि डायमीटर और लोड पी और आपके किसमें डायमीटर में क्या रिलेशन होता है। तो ध्यान रखेंगे पावर जो है डायरेक्टली आपकी प्रोपोर्शनल होती है रोजी क्यू एच, मतलब क्यू के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। डिस्चार्ज आपको पता है कि क्या होगा, एरिया इंटू वेलोसिटी होगा। तो कहीं ना कहीं एरिया हम लोग कह सकते हैं कि D square pi by four into D square into velocity, तो डी स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। और हमें चाहिए भी क्या, हमें चाहिए लोड और आपके डी स्क्वायर पे रिलेशन। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, देखो P one upon P two is equal to आपके पास आ जाएगा D one by D two का होल स्क्वायर। तो देखो पी वन स्टार्टिंग में कितना होगा, 36% फुल लोड रिड्यूस हो गया, तो स्टार्टिंग में 100 होगा, फिर बाद में रिड्यूस हो गया 36 हो गया होगा। तो हम लोग कहेंगे कि 100 डिवाइडेड बाय 36 आप लोगों का हो जाएगा is equals to D one की जगह अगर हम बात करें तो 10 का स्क्वायर आप लोगों का हो जाएगा अपॉन डी टू का स्क्वायर आप लोगों का हो जाएगा। यहाँ से अगर हम डी टू की वैल्यू को देखें तो आप लोगों का आंसर क्या जा रहा है, 6 सेंटीमीटर आप लोगों का आंसर जा रहा है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। अच्छा क्वेश्चन है, देखो इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये ईएस में आप लोगों का आया है तो स्टेट सर्विसेज एग्जाम्स में तो आप लोगों से पूछे ही जाएगा। क्लियर है, वेरी गुड। काफी लोगों ने 3.6 आंसर्स निकाला है। देखो आंसर जाएगा आपका 6 सेंटीमीटर के साथ। क्लियर है, चलो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Flexible pavement distribute the wheel load. आप लोगों से क्वेश्चन बोला गया है कि अगर हम फ्लेक्सिबल पेमेंट की बात करें तो व्हील लोड को किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, डायरेक्टली सबग्रेड में डिस्ट्रीब्यूट कर लेता है या स्ट्रक्चरल एक्शन के थ्रू आपका डिस्ट्रीब्यूट करता है, या ऑप्शन नंबर सी को मार्क करोगे या नन ऑफ द अबव के साथ आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन का, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। और सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी मार्क करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाएगा। तो फ्लेक्सिबल पेमेंट आप लोगों को पता है कि फ्लेक्सिबल पेमेंट में व्हील लोड किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होता है। Yes, through the set of layers to the subgrade. जिस तरीके से आप लोगों को लेयर्स देखने को मिलती है तो ग्रेन टू ग्रेन हम लोग कह सकते हैं किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होता है, ग्रेन टू ग्रेन आप लोगों का डिस्ट्रीब्यूट होता है व्हील लोड। इसका मतलब आंसर्स आप लोगों का किसके साथ जाएगा, through a set of layers to the subgrade, option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। If the cross slope of the country is greater than the 60% the terrain is classified. आप लोगों से बोला गया क्रॉस स्लोप अगर ग्रेटर देन 60% है तो टेरेन आप लोगों का कौन सा कहलाएगा, रोलिंग, माउंटेनियस, स्टेप या प्लेन टेरेन के साथ आंसर्स को मार्क करोगे।
चलो फटाफट से आंसर्स करें सभी लोग, सभी स्टूडेंट्स आंसर्स को मार्क करें एंड अपनी प्रेजेंस को भी आप लोगों ने मार्क करना है। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो कि क्या आंसर्स होगा। क्रॉस स्लोप कंट्री का आप लोगों को ग्रेटर देन 60% दे रखा है तो टेरेन किस तरीके से क्लासिफाइड होता है, सभी लोग आंसर्स करें। देखो 2021 में आप लोगों को अच्छी खासी वैकेंसीज देखने को मिल सकती है, तो अपनी पढ़ाई को आप लोगों ने कंटिन्यू रखना है। 12 क्वेश्चन का आंसर्स करें कि क्या आंसर्स होगा। तो देखो अगर हम अप टू 10% तक की बात करते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं, प्लेन टेरेन। 10% से ट्वेंटी फर्स्ट, 25% की बात करते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं, रोलिंग टेरेन। 25% से लेके 60% में अगर हम बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं माउंटेनियस टेरेन, और ग्रेटर देन 60% में हम लोग क्या कहते हैं, स्टिप टेरेन। तो आंसर्स क्या जाएगा, देखो सभी लोग माउंटेनियस के साथ, तो यही तो गलती है। और ये क्वेश्चन कितनी बार मैंने आप लोगों को कराया। आंसर्स क्या जाएगा, स्टिप टेरेन के साथ आंसर्स आप लोगों का जाएगा, option number C correct answer. ध्यान रखेंगे 10% तक प्लेन टेरेन हम लोग कहते हैं, 10 से 25% हम लोग रोलिंग, और 25 से 60% mountainous and greater than 60% आपका स्टिप टेरेन आंसर जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे, आंसर्स को मार्क करें सभी लोग आप लोगों के अकॉर्डिंग की आंसर्स होना चाहिए। देखो बोला गया है if is the percentage of water required for normal consistency. Normal consistency की बात हो रही है और हम लोग इनिशियल सेटिंग टाइम को यहाँ से फाइंड आउट कर रहे हैं, तो हमारे पास क्या होगा, 0.70 इंटू पी, पी क्या है आपका परसेंटेज ऑफ वाटर जितना आप लोग इसमें मिला रहे हैं, 0.75 पी के साथ जाओगे, 0.80 पी के साथ या 0.85 पी। फटाफट से आंसर्स करो, सभी लोग आंसर जरूर करें आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए, और जहां पे भी आप लोग मिस्टेक्स कर रहे हैं उस क्वेश्चन को आप लोगों ने नोट डाउन करना है। तो तपस कुमार जी, ऋचा मिश्रा जी, मानू राजपूत जी, नम्रता शर्मा जी, सुमंता जी, अनवर जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या मार्क करोगे? यस, 0.85 पी आप लोगों का आंसर जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ध्यान रखेंगे साउंडनेस टेस्ट के लिए आप लोगों ने ध्यान रखना है 0.78 इंटू पी आप लोगों का होता है, और इसी तरीके से इसमें ध्यान रखना है आप लोगों का 0.85 इंटू पी। इसी तरीके से कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ को अगर हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो पी बाई फोर का होल परसेंट आप लोगों का हो जाएगा इंटू कंबाइंड वेट जितना आपका होता है, जितना आपका क्या होता है कंबाइंड वेट होता है। इस तरीके से आप लोग वाटर को मिलाते हैं जब हम लोग कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ की बात करते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। देखो एसर्शन में आप लोगों से बोला गया है कि pure lime takes a long time to develop adequate strength. Assertion आप लोगों को ये दिया गया है। रीजन बोला गया है क्योंकि प्योर लाइम की क्या होती है, स्लो हार्डनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। आपसे क्वेश्चन बोला गया है कि select your answers according to the code system. तो आंसर्स क्या होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग, सभी लोग आंसर्स करें। यस, नॉर्मल कंसिस्टेंसी की बात करें तो 25 टू 30% आप लोगों को जनरली देखने को मिलती है। अब सभी लोग 14 क्वेश्चन का आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए।
देखते हैं कौन इसको राइट आंसर्स करते हैं। तो देखो प्योर लाइम की क्या कहा है कि आपकी एडिक्वेट स्ट्रेंथ देखने को मिलती है, लेकिन काफी लंबी टाइम बाद। और क्या क्यों ऐसा देखने को मिलता है? क्योंकि स्लो हार्डनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। तो आंसर्स क्या होना चाहिए? वेरी गुड भाई, जो both A and R is true and R is the correct explanation of the A. Option number A आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। ध्यान रखेंगे प्योर लाइम को क्या लगता है, लंबा टाइम लगता है स्ट्रेंथ को गेन करने के लिए, क्योंकि क्या है उसकी स्लो हार्डनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों का। हार्डनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब कि जिस टाइम के साथ साथ कैसे उसकी रेट ऑफ गेन, ठीक है, गेन ऑफ स्ट्रेंथ टाइम के साथ साथ कितना वो गेन कर पा रहा है उसको ही हम लोग हार्डनिंग में करते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Pick up the constituent of the good brick earth whose excess causes the raw bricks shrink and warp during drying and burning. Question बोला गया है कि इसमें से ऐसा कौन सा कॉन्स्टिट्यूएंट है ब्रिक का जो कि अगर बहुत ज्यादा एक्सेस अमाउंट में प्रेजेंट होता है तो हमें श्रिंकिंग एंड वार्पिंग की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन का, सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें एंड सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी मार्क करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। तो देखो अगर हम एलुमिना की बात करते हैं तो एलुमिना ही आप लोगों की ब्रिक अर्थ में क्या है, सबसे मेन कॉन्स्टिट्यूएंट होता है। कौन? एलुमिना। तो आंसर्स क्या जाएगा आप लोगों का? ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का राइट आंसर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। बिटुमिन में भी डिसॉल्व इन, बिटुमिन आप लोगों का किसमें डिसॉल्व है? आप देखो बिटुमिन और टार के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ध्यान रखना। देखो अगर बिटुमिन और टार बेसिकली इन दोनों में ही कंपैरिजन आप लोगों का होता है, तो बिटुमिन की अगर आप लोग बात करोगे तो बिटुमिन में हम लोग क्या कहते हैं कि बिटुमिन आप लोगों का पेट्रोलियम का फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन देखने को मिलता है। तो हम लोग कहते हैं कि बिटुमिन के आप लोगों का फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन देखने को मिलता है, किसका? पेट्रोलियम का। टार की बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं कि डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन देखने को मिलता है वुड एंड कोल का। जब बिटुमिन के सॉल्युबल की बात करते हैं तो बिटुमिन सॉल्युबल होता है सी सी एल फोर और सी एस टू में, और टार इज सॉल्युबल इन, टार किसमें सॉल्युबल होता है आप लोगों का? टॉल्विन में आप लोगों का सॉल्युबल होता है। तो टार आपका टॉल्विन में सॉल्युबल होता है और बिटुमिन आपका C C L four and C S two में होता है। बिटुमिन में कार्बन कंपाउंड क्या होते हैं? काफी कम होते हैं एज कंपेयर टू टार। तो आंसर क्या जाएगा यहाँ पे? कार्बन डाइसल्फाइड आपका आंसर जाना चाहिए। सी एस टू क्या है? कार्बन डाइसल्फाइड, इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। देखो काफी लोग सी के साथ। सोडियम क्लोराइड में कब से डिसॉल्व होने लगा? तो गलत नहीं करेंगे आप लोग, राइट आंसर्स मार्क करेंगे, कार्बन डाइसल्फाइड आपका राइट आंसर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The percentage of alumina and silica in good fire clay very respectively is. आप लोगों से क्वेश्चन बोला गया है कि एलुमिना एंड सिलिका एक गुड फायर क्ले में, कहने का मतलब आपकी रेफ्रैक्टरी क्ले की बात हो सकती है, तो इसमें आपका एलुमिना एंड सिलिका कितना प्रेजेंट होता है?
सभी लोग आंसर्स करें एंड सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। तो देखिए, तो नम्रता शर्मा जी, अमन सिंह जी, अजय कुमार जी, रिचा मिश्रा जी, अनवर जी, अदनान अहमद जी, संजय कुमार जी, संजय चौधरी जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी मार्क करें और आंसर्स भी करके बताएं। अब बताओ कि गुड फायर क्ले में आप लोगों का कितना देखने को मिलता है। अगर हम लोग जनरली कहते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं कि 20%, 20 टू 30% एल्यूमिना, 50 टू 60। जनरल क्ले में हम लोग क्या कहते हैं कि 20 टू 30% आप लोगों को एल्यूमिना देखने को मिलता है और 50 टू 60% आप लोगों को सिलिका देखने को मिलता है, ऐसा ही कुछ बोलते हैं एक गुड फायर क्ले के लिए। लेकिन आप लोगों से बोला जाए कि एल्यूमिना एंड सिलिका कितना प्रेजेंट होगा, तो आंसर्स क्या होना चाहिए आप लोगों का? सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। तो देखो अगर हम 17 क्वेश्चन की बात करते हैं तो राइट आंसर किसके साथ चला जाएगा, 25, 75, इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर। ध्यान रखेंगे एल्यूमिना 25% और सिलिका 75% आप लोगों का आंसर जाएगा। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, आंसर्स को मार्क करो। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे, आंसर्स करें सभी लोग, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर होना चाहिए। देखो बोला गया है quick lime is, quick lime की बात हो रही है और फर्स्ट आप लोगों को बोला गया है स्लो इन सेटिंग, सेकंड आप लोगों को बोला है रैपिड इन स्लैकिंग और थर्ड आप लोगों को बोला गया गुड इन स्ट्रेंथ। तो इसमें से करेक्ट आंसर्स कौन सा है क्विक लाइम के लिए? सभी लोग आंसर्स करें। क्विक लाइम का फॉर्मूला बहुत बार आप लोगों से बोला जाता है, तो कैल्शियम ऑक्साइड CaO, ध्यान रखना है इस बात को, क्लियर है। तो क्विक लाइम आप लोगों को CaO देखने को मिलता है, इसको गलत नहीं करना है। लाइमस्टोन की बात करते हैं तो CaCO3 हम लोग जनरली कह देंगे, लेकिन अगर हम लोग क्विक लाइम की बात करें तो CaO आप लोगों का आंसर जाएगा। तो क्वेश्चन बोला गया है क्विक लाइम इज, तो आपका फर्स्ट बोला गया है कि स्लो होता है सेटिंग में। स्लैकिंग की प्रोसेस की बात करें कि आप लोग उसमें पानी डाल रहे हैं, देन उसमें आपको हाइड्रेशन की प्रोसेस देखने को मिल रही है, ये होता है और गुड इन स्ट्रेंथ। क्या आंसर होना चाहिए? करेक्ट आंसर इज, आंसर्स करें आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए 18 क्वेश्चन का। Very good, option number C, बहुत ही बढ़िया। Slow in setting, rapid in slacking, strength में अच्छा नहीं होता, इसीलिए तो हम लोग इसे व्हाइट वॉशिंग में यूज करते हैं, कोई भी स्ट्रक्चर पर्पसेस के लिए हम लोग इसे यूज नहीं करते हैं। आगे चलते हैं 19 क्वेश्चन के साथ। Cross cut saw is use for, cross cut saw आप लोग किस लिए यूज करते हैं? सॉफ्ट स्टोन को कट करने के लिए, हार्ड स्टोन को कट करने के लिए, या ऑप्शन नंबर सी को मार्क करोगे या डी के साथ। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए, क्या आंसर्स करेंगे यहाँ पे? तो क्रॉस कट शॉ के आंसर्स क्या होना चाहिए? Yes, cutting hard stone, very good, option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Study the following statements. First statement आप लोगों को बोला गया है कि जो हाइड्रोलिक लाइम होता है सुटेबल होता है व्हाइट वॉशिंग के लिए।
सेकंड आप लोगों को बोला गया है कि फैट लाइम सूटेबल होता है व्हाइट वॉशिंग के लिए। थर्ड बोला गया है कि हाइड्रोलिक लाइम सूटेबल होता है for making mortar. And fourth बोला गया है कि fat lime is suitable for making mortar. क्या आंसर्स होना चाहिए? अभी हम लोगों ने पढ़ा कि आप लोगों का जो क्विक लाइम होता है, या आप लोग फैट लाइम की बात करें तो हम लोग कहते हैं कि स्ट्रेंथ में इतना अच्छा हम लोगों को देखने को नहीं मिलता है। तो आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन का? सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाएगा। और देखो बिल्कुल बेसिक लेवल के क्वेश्चन भी नहीं छोड़ने हैं, क्योंकि आपके यूके ट्रिपल एसएससी या जो भी स्टेट सर्विसेज के एग्जाम्स होते हैं उनमें यही क्वेश्चन आ रहे हैं। अब आपका पता लगा कि हम लोगों ने ईएस गेट के क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व कर लिए और लास्ट में हम लोग इन्हीं क्वेश्चंस में अटक रहे हैं, तो फिर भी कोई फायदा नहीं है। इस क्वेश्चन को आंसर करो फटाफट से। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए 20 क्वेश्चन का? यस, 20 का answer option number B, very good. Second and third, fat lime आपका सूटेबल होता है व्हाइट वॉशिंग के लिए। फैट लाइम को ही आप लोग व्हाइट लाइम कहते हैं, इसी को आप लोग रिच लाइम कहते हैं। और next hydraulic lime is suitable for making mortar, इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Side face reinforcement shall be provided in the beam when the depth of the web in a beam exits. आप लोगों से बोला गया है कि एक बीम में हम लोग साइड फेस में रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं, कब करते हैं? जब डेप्थ ऑफ द बीम उसकी कितनी एग्जिट कर जाती है। ऑप्शन नंबर ए को मार्क करोगे, बी के साथ, सी के साथ या डी के साथ। सभी लोग आंसर्स करें एंड सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी मार्क करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए? यस yes, देखो अगर हम बात करते हैं ये आप लोगों की बीम हम लोगों को देखने को मिलती है। हम लोग कहते हैं कि साइड में आप लोग क्या कर रहे हैं, रेनफोर्समेंट को प्रोवाइड कर रहे हैं। तो हम लोग कहते हैं कि डेप्थ ऑफ बीम कितनी एग्जिट कर जाती है, जब 75 सेंटीमीटर एग्जिट कर जाती है तो हम लोग क्या करते हैं, साइड फेस रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का correct answer. Next question, maximum diameter of the bar use in a ribbed slab. Ribbed slab में आप लोग कितना मैक्सिमम डायमीटर बार का यूज करते हैं? तो 12 एम एम के साथ आंसर करोगे, 6 एम एम, 20 एम एम या 22 एम एम। सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर होना चाहिए। यस, सभी स्टूडेंट्स क्लास को भी शेयर करें। आज तो काफी कम स्टूडेंट्स हैं। यूके ट्रिपल SSC-JE का एग्जाम फिनिश हुआ है, अभी तो आप लोगों के काफी एग्जाम्स बाकी हैं। इस क्वेश्चन को आंसर्स करें सभी लोग, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। तो देखो अगर हम लोग मैक्सिमम डायमीटर की बात करते हैं रिब्ड स्लैब की, तो आंसर किसके साथ चला जाएगा, 22 एम एम के साथ आप लोगों का आंसर चला जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं 23 के साथ। For a number of column constructed in a row, row row में अगर बात करें आप लोगों के क्या है, नंबर ऑफ कॉलम्स आप लोगों के बहुत सारे प्रेजेंट्स हैं, तो हम लोग कहते हैं कि कौन सी फाउंडेशंस को हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, फुटिंग को प्रोवाइड करते हो, राफ्ट को, स्ट्रैप को या स्ट्रिप को आप लोग आंसर्स मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। एंड सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी मार्क करें और आंसर्स भी करके बताएं। इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या मार्क करोगे यहाँ पे?
यस, तो हम लोग क्या कह रहे हैं, देखो नंबर ऑफ कॉलम्स, ये आप लोगों की रो है और इसमें हम लोग कह रहे हैं कि नंबर ऑफ कॉलम्स आप लोगों के कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं और नंबर ऑफ कॉलम्स आप लोगों के कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं तो ये हमारी किस तरीके की फुटिंग है, ये हमारी स्टेप फुटिंग है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आंसर्स करो कि maximum area of tension reinforcement in beam shall not exceed. तो टेंशन रेनफोर्समेंट इन बीम्स की अगर हम बात करते हैं तो मैक्सिमम एरिया आप लोगों का कितना यहाँ पे होता है, 0.15%, 1.5, 4% या 1% के साथ आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। देखिए तो सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। इस क्वेश्चन का आंसर्स करो। देखो आप लोगों को पता है कि बीम्स की बात हो रही है तो हम लोग क्या कहते हैं कि मैक्सिमम एरिया टेंशन रेनफोर्समेंट कहते हैं या कंप्रेशन रेनफोर्समेंट कहते हैं, दोनों के लिए आप लोगों का कितना होता है, 4% आप लोगों का होता है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। ट्वेंटी फिफ्थ के साथ चलते हैं। As per the I S 456 1978 pH value आपके वाटर की, the pH value of water shall be, तो पीएच वैल्यू वाटर की कितनी होती है, लेस देन 6 होती है, इक्वल्स टू 6 होती है, नॉट लेस देन 6 या इक्वल्स टू 7 के साथ आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। यस, ट्वेंटी फिफ्थ की अगर हम बात करते हैं तो पीएच वैल्यू वाटर की क्या कहते हैं हम लोग, हम लोग कहते हैं pH value shall not be less than 6। इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। 26 के साथ चलते हैं। The horizontal portion of a step in a staircase is, अगर हमसे बोला जाए कि स्टेयरकेस में जो हॉरिजॉन्टल पोर्शन होता है स्टेप का वो क्या कहलाता है, राइजर कहलाता है, फ्लाइट कहलाता है, विंडर कहलाता है या थ्रेड के साथ आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें इस क्वेश्चन का, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। तो अगर हॉरिजॉन्टल पोर्शन आप लोगों का स्टेयरकेस का पूछा जाए तो ये हमारा क्या कहलाता है। यस, yes, कुछ लोग विंडर आंसर्स कर रहे हैं। विंडर तो आप लोगों का किसके लिए होता है, डायरेक्शन को चेंज करने के लिए। आप लोग फ्लाइट से मूव कर रहे हैं, उसके बाद आपने थोड़ी सी डायरेक्शन चेंज करनी है तो वहां पे आप लोगों का टैपरिंग स्टेप आप लोगों का होता है जिसे हम लोग विंडर कहते हैं। और अगर हॉरिजॉन्टल पोर्शन स्टेप का पूछा जाए तो इसे हम लोग ट्रेड कहते हैं। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये हमारा हॉरिजॉन्टल स्टेप है, इसी को हम लोग ट्रेड कहते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। A foundation is called shallow if its depth is. Question बोला गया है सैलो फाउंडेशन और डीप फाउंडेशन आप लोगों के पास होती है। क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि सैलो आप लोग कब कहोगे, जब उसकी डेप्थ क्या होगी, 1/4 ऑफ इट्स विड्थ या ऑप्शन नंबर बी को मार्क करोगे, सी के साथ या डी के साथ। सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन का।
आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए? तो देखिए तो रिचा मिश्रा जी, अनवर जी, अजय कुमार जी, अमन सिंह जी, संजय कुमार जी, संजय चौधरी जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। अब बताओ कि सेलो फाउंडेशन हम लोग किसे कहते हैं, अगर इसकी डेप्थ हम लोग को क्या देखने को मिलती है? Yes, less than and equals to its width हम लोग कहते हैं, इसी को हम लोग सेलो फाउंडेशन में रखते हैं। डीप फाउंडेशन की बात करें तो हम लोग क्या कहते हैं, ग्रेटर देन इट्स विड्थ कहते हैं। क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों को? वेरी गुड, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। An RCC roof slab is designed as a two way slab. आप लोगों से क्वेश्चन बोला गया है कि स्लैब को हम लोग टू वे स्लैब कहते हैं कब? It supports live loads in both direction, live load दोनों डायरेक्शन में देखने को मिलते हैं। या आप कहेंगे कि जो स्पैन है हमारा टू डायरेक्शन में, कहने का मतलब L Y by L X की अगर हम बात करते हैं तो लेस देन टू आप लोगों को देखने को मिलता है, या स्लैब आपको कंटिन्यूअस देखने को मिलती है ओवर टू सपोर्ट्स, या ऑप्शन नंबर डी को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। यस, हम लोग कहते हैं कि L Y by L X की वैल्यू जो होती है वो लेस देन बाई टू आप लोगों को देखने को मिलती है अगर हम लोग टू वे स्लैब की बात करते हैं। आगे चलते हैं ट्वेंटी नाइन के साथ। Bearing plates are use to fix, bearing plates को आप लोग कहाँ पे फिक्स करते हैं? आंसर्स करो। Flat footed rails to the wooden sleepers में करते हो, या double headed rails to the wooden sleepers में, या ऑप्शन नंबर सी को मार्क करोगे या डी के साथ। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर होना चाहिए इस क्वेश्चन का। तो बियरिंग प्लेट्स को आप लोग कहाँ पे फिक्स करते हैं? यस, हम लोग फिक्स करते हैं flat footed rails to the wooden sleepers. Wooden sleepers में जो आप लोगों की फ्लैट फुटेड रेल्स होती हैं उनको ज्वाइन करने के लिए हम लोग बियरिंग प्लेट्स को यूज करते हैं। इसको आप लोग देख भी सकते हैं। देखो फेस प्लेट्स की बात करते हैं तो फेस प्लेट तो आप लोगों का क्या करता है, जॉइंट्स, रेल जॉइंट्स को क्या करता है आपका ज्वाइन करता है, जिससे कि आपकी कंटिन्यूटी बन सके रेल्स की। क्लियर है? स्पाइक्स की बात करें तो स्पाइक्स क्या करता है, जो भी वुडन स्लीपर्स होती हैं उनको रेल पे क्या करता है, फिक्स करता है, उसको हम लोग स्पाइक कहते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Wing rails are provided. Wing rails की अगर हम बात करते हैं तो कहाँ पे आप लोग प्रोवाइड करते हो? नियर टंग रेल्स में प्रोवाइड करते हो, चेक रेल्स में प्रोवाइड करते हो, स्टॉक रेल्स में प्रोवाइड करते हो, या इन क्रॉसिंग्स में प्रोवाइड करते हो? फटाफट से आंसर्स करें इस क्वेश्चन का। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करके बताएं कि आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। तो दामिनी जी, अदनान जी, सौरभ कुमार जी, भारती जी, श्यानदास जी, अजय कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। इस क्वेश्चन का आंसर्स मार्क करो कि विंग रेल्स को हम लोग कहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। यस, विंग रेल्स को हम लोग कहाँ पे प्रोवाइड करते हैं? इन क्रॉसिंग्स में हम लोग विंग रेल्स को प्रोवाइड करते हैं। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जहाँ पे हमारी क्रॉसिंग होती है वहां पे हम लोग विंग रेल्स को प्रोवाइड करते हैं। जो ये एडिशनल रेल्स आप लोगों को देखने को मिल रही है इसी को हम लोग विंग रेल्स कहते हैं।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। आप देखो अच्छा क्वेश्चन है आप लोगों का, फटाफट से कैलकुलेट करके बताओ कि क्या आंसर्स होना चाहिए। If the slope of the sewer A का स्लोप आप लोगों को दे रखा है कि वन इन हंड्रेड, ए का स्लोप आप लोगों को दे रखा है वन इन हंड्रेड और सीवर बी का आप लोगों को स्लोप दे रखा है वन इन फोर हंड्रेड। क्वेश्चन बोला गया है कि the velocity of flow in the two sewers will have the ratio of, मतलब कि V one by V two की आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया है, तो आंसर्स क्या होना चाहिए, वन बाई टू, वन या टू की पावर टू बाई थ्री या टू के साथ आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए। तो देखो अगर हम बात करते हैं कि इस तरीके से क्वेश्चन आप लोग कैसे सॉल्व करोगे, तो हमें पता है कि v आप लोगों से बोला गया है, हमें पता है कि मैनिक्स फॉर्मूला हमारे ध्यान में है जो कि होता है v is equal to one upon n r की पावर टू बाई थ्री एस की पावर वन बाई टू, ये आप लोगों का होता है। यहाँ से हम लोग कह रहे हैं कि v आपका क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है s की पावर वन बाई टू के, तो हम लोग यहाँ से क्या कह रहे हैं कि v1 upon v two is equal to आपका क्या हो जाएगा S one upon S two, और ये क्या है आपका अंडर रूट है। क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों को। अब v1 one by we to आप लोगों ने कैलकुलेट करना है। S1 की बात करते हैं तो S1 आप लोगों का क्या है, वन इन हंड्रेड है। S2 की बात करते हैं तो वन बाई फोर हंड्रेड है। तो यहाँ से हम लोग देख रहे हैं तो अंडर रूट ऑफ फोर आप लोगों का आ रहा है, इसका मतलब दो आप लोगों का आ रहा है। तो v1 by v two is equal to आप लोगों का कितना आ गया, फटाफट से आंसर करो इस क्वेश्चन का सभी लोग, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। तो yes, v1 by v two आप लोगों का क्या आ गया, दो आ गया, इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। वेरी गुड, काफी लोग डी के साथ। तो गलत मत करना इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन एग्जाम में आप लोगों से पूछा जा सकता है कि slope of the sewer A का वन इन हंड्रेड है और स्लोप बी की अगर बात करें तो वन इन फोर हंड्रेड, दोनों की वेलोसिटी अगर हमारी सेम वेलोसिटी दोनों सीवर का रेशियो पूछा गया है, तो यहाँ से हम स्लोप और v के बीच में रिलेशन जैसे ही फाइंड आउट करेंगे तो v1 by v two आपका कितना आ गया, दो आ गया। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Works costing less than twenty thousand are treated as, आप लोगों से बोला गया है किसी भी काम करने की कॉस्ट अगर आप लोगों की लेस देन ट्वेंटी थाउजेंड होती है तो आप लोग इसको किस तरीके का प्रोजेक्ट कहते हो, any project, major project, minor project या ऑल ऑफ द अबव को आंसर्स मार्क करोगे। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें एंड सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी मार्क करें। काफी कम स्टूडेंट्स हैं। यूके ट्रिपल SSC-JE वाले ही एस्पिरेंट्स आते थे क्या क्लास को लेने के लिए? अभी तो आपका एनसीएल एग्जाम है नेक्स्ट वीक में, उसके लिए अच्छे से प्रिपेयर करो आप लोग। यही टाइम होता है जिसमें कि आप लोग कुछ नई चीजों को सीख सकते हो। फिर दो मंथ के बाद फिर आप लोगों का SSC-JE का एग्जाम देखने को मिल जाएगा। आने वाले टाइम में स्टेट सर्विसेज एग्जाम देखने को मिल जाएंगे। तभी तो मिस्टेक्स होती है क्योंकि हम लोग बीच में क्या करते हैं, पढ़ाई छोड़ देते हैं। आंसर्स करो फटाफट से, क्या आंसर्स होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग। यस, लेस देन ट्वेंटी थाउजेंड की बात करें तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, C minor project, very good. अब देखो पिटी, पिटी वर्क आप लोगों का नहीं दिया गया तो आंसर किसके साथ चला जाएगा, माइनर के साथ चला जाएगा। 20 से अगर हम 20 से उस 20,000 तक अगर बात करते हैं तो उसे पिटी वर्क कहते हैं, लेकिन आपका ऑप्शन में नहीं है तो आंसर आपका माइनर प्रोजेक्ट के साथ जाएगा। Next question, a channel bed slope 0.0009 carries the discharge of, discharge दे दिया देखो 30 मीटर क्यूब पर सेकंड का। क्वेश्चन बोला गया है कि डेप्थ ऑफ फ्लो आपकी 1 मीटर है और बोला गया है कि सेम एग्जैक्टली आप लोगों का दूसरा चैनल है उसमें आप लोगों ने बताना है कि क्या डिस्चार्ज की वैल्यू होगी अगर स्लोप आप लोगों का डिक्रीज कर जा रहा है आपका 0.0001 से। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, सभी लोग आंसर्स करें एंड सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी मार्क करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर होना चाहिए। देखो यूपी में इरिगेशन डिपार्टमेंट में आने वाली है वैकेंसी, तभी मैं आप लोगों से बोल रही हूँ कि आप लोग पढ़ाई को ना छोड़ें क्योंकि आप लोगों को 21 में देखने को मिलेंगे काफी वैकेंसीज। तो देखो अगर हम बात करें क्यू, क्यू हम कहते हैं क्यू इज इक्वल टू आपके पास क्या आ जाएगा, ए अपॉन एन, आर की पावर टू बाई थ्री, एस की पावर वन बाई टू। हम लोग देख रहे हैं कि डिस्चार्ज और स्लोप में, डिस्चार्ज और स्लोप में ही हम लोगों ने रिलेशन को फाइंड आउट करना है जिससे कि आप लोग किसकी वैल्यू को कैलकुलेट कर सको, डिस्चार्ज की वैल्यू को कैलकुलेट कर सको। तो क्यू क्या है आपका, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एस की पावर वन बाई टू के। तो यहाँ से क्या आ जाएगा देखो कि Q2 upon Q1 is equal to under root of S2 upon S1 आप लोगों का हो जाएगा। यहां से अगर हम लोग देखें अंडर रूट ऑफ S2 की बात करें तो 0.0001 आप लोगों का हो जाएगा, S1 की बात करें तो 0.0009 आप लोगों के पास हो जाएगा। Q2 आप लोगों ने फाइंड आउट करना है, Q1 की बात करें तो Q1 आप लोगों को 30 दे रखा है। तो यहाँ से अगर हम लोग देखें तो Q2 आप लोगों के पास कितना आ जा रहा है, 10 मीटर क्यूब पर सेकंड आप लोगों के पास आ जा रहा है। इसका मतलब कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है आप लोगों का, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर है। क्लियर है? तो आप लोगों ने ध्यान में रखना है, अगर क्वेश्चन डिस्चार्ज और स्लोप का पूछा जाए तो भी आप लोग ये वाली इक्वेशन लगा सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि मैनिक्स इक्वेशन जो है V is equal to one by N, R की पावर टू बाई थ्री, एस की पावर वन बाई टू आप लोगों का है, और डिस्चार्ज इज इक्वल टू क्या होता है, एरिया इंटू वेलोसिटी होता है, तो ये वेलोसिटी तो है आप लोगों की। तो आंसर क्या जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ठीक है, चलो आंसर्स करो आप लोग क्वेश्चन का। Next question, if the activity has this optimistic, most likely and pessimistic time. Optimistic time की बात करें तो 2, मोस्ट लाइकली टाइम 3 है आप लोगों का, पेसिमिस्टिक टाइम 7 है। क्वेश्चन बोला गया है कि एक्सपेक्टेड टाइम ऑफ वेरिएंस को कैलकुलेट करो। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे आप लोग इस क्वेश्चन को, एटलीस्ट आप लोग ट्राई करें कि क्वेश्चन किस तरीके से सॉल्व आप लोगों का होगा। तो देखो अगर एक्सपेक्टेड टाइम की बात करें तो T naught plus four T L plus T P divided by six आप लोगों का हो जाएगा।
टी नॉट की बात करें तो ऑप्टिमिस्टिक टाइम कितना दे रखा है, दो आप लोगों को दे रखा है, plus four multiply by T L की बात करें तो मोस्ट लाइकली टाइम कितना दे रखा है, तीन दे रखा है। टीपी की बात करें तो सात आप लोगों को दे रखा है, डिवाइडेड बाय छह आप लोगों का हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग बात करें वेरिएंस की, तो वेरिएंस आप लोगों का क्या होता है, वेरिएंस आप लोगों का होता है TP minus T naught upon six का होल स्क्वायर आप लोगों का होता है। टीपी की बात करें तो टीपी कितना दे रखा है आप लोगों को, सात दे रखा है, तो सात माइनस दो अपॉन छह का होल स्क्वायर आप लोगों का हो जाएगा। यहां से अगर हम लोग कहें तो सात में से दो गए पांच, पांच का स्क्वायर पच्चीस और छह का स्क्वायर छत्तीस, तो twenty five by thirty six हो जाएगा। लेकिन twenty five by thirty six से काम नहीं बनेगा, एक्सपेक्टेड टाइम कितना आ रहा है आप लोगों का, यस एक्सपेक्टेड टाइम आप लोगों का आ रहा है थ्री पॉइंट फाइव, इसका मतलब थ्री पॉइंट फाइव और पच्चीस बाई छत्तीस, ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। यहीं पे वेरिएंस आप लोगों से बोला होता तो TP minus T naught by six हो जाता। अभी आपसे क्या पूछ दिया गया है, सॉरी स्टैंडर्ड डेविएशन अगर पूछा गया होता तो TP minus T naught upon six हो जाता, लेकिन क्वेश्चन में वेरिएंस पूछा गया था, इसका स्क्वायर आप लोग कर लोगे, और गलत मत करके आना अगर एग्जाम में कभी आप लोगों से पूछ लिया। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Which of the following is the weakness of the bar chart. Bar chart की क्या-क्या वीकनेसेस आप लोगों को देखने को मिलती है? सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन का, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। Interdependency of the activities, project progress, uncertainties, all of the above. जब बार चार्ट की ये सारी वीकनेसेस आप लोगों को देखने को मिली तो इसी के बाद माइलस्टोन चार्ट आप लोगों का आया। क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों को? इसी के बाद माइलस्टोन चार्ट आप लोगों को देखने को मिला। तो हम लोग कहते हैं कि ये सारी ये सारी इसमें क्या है, इसकी वीकनेसेस हैं, इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The process of incorporating changes and rescheduling और रीप्लानिंग इज कॉल्ड। आप लोगों से बोला गया है कि जो भी हम लोग चेंजेस कर रहे हैं, जो भी शेड्यूल है उसको रीशेड्यूल कर रहे हैं, जो भी प्लानिंग है उसको रीप्लानिंग कर रहे हैं, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, रिसोर्स लेवलिंग कहते हैं, या ऑप्शन नंबर बी को मार्क करोगे सी के साथ या डी के साथ। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। यस yes, देखो अगर हम चेंजेस एंड रीशेड्यूलिंग रीप्लानिंग की बात करते हैं तो इसको अपडेटिंग कहते हैं, इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। Next question, the first method invented for the planning projects was. आप जब भी हम लोगों ने प्रोजेक्ट्स का प्लान करा तो सबसे पहले मेथड कौन सी आप लोगों के पास आई? बार चार्ट आई, माइलस्टोन आई, क्रिटिकल पाथ मेथड आई या पर्ट आप लोगों की आई। ये भी बात ध्यान में रखनी है कि अगर हम पर्ट टेक्निक की बात करते हैं तो प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच आप लोगों को देखने को मिलती है पर्ट में, ठीक है। और इसी तरीके से सीपीएम में हम बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं डिटर्मिनिस्टिक अप्रोच आप लोगों को देखने को मिलती है। तो आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए, सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें फटाफट से।
यस yes, सबसे पहले आप लोगों का क्या आया? बार चार्ट मेथड आप लोगों की सबसे पहले आई। इसकी वीकनेस को सुधारने के लिए फिर माइलस्टोन आया, उसके बाद सीपीएम एंड पर्ट आप लोगों का आया। Next question, dummy activity. Dummy activity किस तरीके की एक्टिविटी होती है? आर्टिफिशियली इंट्रोड्यूस करते हो, डॉटेड लाइन से आप लोग इसे रिप्रेजेंट करते हैं, कोई भी टाइम ये कंज्यूम नहीं करती है, या ऑल ऑफ द अबव को आंसर्स मार्क करोगे। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। तो देखो अगर डमी एक्टिविटी की बात करते हैं तो आपको साफ पता है कि आर्टिफिशियली इंट्रोड्यूस करते हैं, डॉटेड लाइन से करते हैं और ना ही यहाँ पे हम कहें कि कोई भी टाइम ये कंज्यूम नहीं करती है। 39 पे चलते हैं। Sinking fund is very very important question कि सिंकिंग फंड क्या होता है। The fund for rebuilding a structure when its economic life is over. जब उसकी लाइफ ओवर हो जाती है तब के लिए हम लोग सिंकिंग फंड को रखते हैं कि हम क्या कर सकें, उसको दोबारा से रीबिल्ड कर सकें। या बी ऑप्शन को मार्क करोगे या सी के साथ या डी के साथ। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। क्या आंसर्स करेंगे आप लोग इस क्वेश्चन का? चलो सपने में क्लास ले रहे थे इसलिए लेट हो गए, बहुत अच्छा। देखो सपने में क्लास मत लेना, क्लास में प्रेजेंट हो जाओगे तो आप लोगों को कुछ समझ में आएगा, सपने में समझ में नहीं आने वाला। तो देखो हम लोगों ने क्या कहा कि रीबिल्डिंग के स्ट्रक्चर के लिए हम लोग जो फंड को जमा करते हैं उसको हम लोग सिंकिंग फंड कहते हैं। इसी में हम लोग बोलते हैं कि 90% तो हमारी क्या होती है, कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट होती है, इसको हम लोग जमा कर लेते हैं रीबिल्ड के लिए, और 10% तो हमें कहाँ से मिल जाती है, स्क्रैप वैल्यू, कबाड़ की वैल्यू से मिल जाती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Critical path lies along the activities having total float. Total float की वैल्यू क्या होती है जब हम लोग क्रिटिकल पाथ की बात करते हैं? सभी लोग आंसर्स करें। देखो अगर ये क्वेश्चंस आप लोगों की हिंदी लैंग्वेज में होंगे तो क्या काफी स्टूडेंट्स को इससे बेनिफिट मिलेगा? जरूर आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना, अदरवाइज इस क्लास को हिंदी में भी चेंज कर दिया जाएगा, क्वेश्चंस को हिंदी में भी चेंज कर दिया जाएगा। तो जब ये क्लास आप लोगों की ओवर हो जाएगी तो जरूर आप लोग अपना सजेशन देना कि क्या करना चाहिए। चलो बताओ, क्रिटिकल पाथ की अगर हम बात करते हैं तो टोटल फ्लोट हम लोग क्या कहते हैं, जीरो कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर। 41 क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे देखो, a mild steel bar circular in cross section tapers from 40 mm diameter to 20 mm diameter. Length की बात करें तो 800 mm। बोला गया है कि एक एक्सियल पुल आप लोगों को देखने को मिल रहा है 20 किलो न्यूटन का। ई की वैल्यू दे दी है टू इंटू टेन की पावर फाइव न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। क्वेश्चन बोला गया the increase in the length of the rod will be. चलो आंसर्स करो आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए इस क्वेश्चन का। ऐसा नहीं बोल रहे हैं, ऐसा बोल रहे हैं कि इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपको क्वेश्चन शो हो, ऐसा बोला जा रहा है। तो देखो अगर हम बात करते हैं तो टैपर्ड बार आप लोगों को कुछ इस तरीके से देखने को मिल रही है। ये आप लोगों को क्या देखने को मिल रही है, ये 40 एम एम, इसको 40 कर लें क्योंकि ये हम लोगों ने बना लिया इस तरीके से, ये 20 mm। तो इस तरीके से टैपर्ड बार है, लेंथ आपको 800 mm दे दी गई है। आपको सबको पता है कि हमारे पास टैपर्ड बार के लिए the increase in length of the rod, delta L की वैल्यू क्या होती है हमारे पास होती है फोर पी एल अपॉन क्या होती है pi E into D one D two आप लोगों के पास होती है। तो फोर मल्टीप्लाई बाय पी की अगर हम बात करते हैं कि कितना एक्सियल पुल आप लोगों को देखने को मिल रहा है 20 किलो न्यूटन, तो 20 इंटू टेन क्यूब आप लोगों का हो जाएगा। एल की बात करें तो एल आप लोगों का कितना आ जा रहा है 800 एम एम, 800 एम एम आप लोगों का हो जाएगा। अपॉन पाई को आप लोगों ने नहीं छेड़ना है। ई की वैल्यू कितनी है टू इंटू टेन की पावर फाइव है, और डी वन की बात करें तो डी वन बीस है, डी टू की बात करें तो 40 है। तो आंसर क्या चला जा रहा है टू अपॉन फाइव पाई के साथ आप लोगों का आंसर चला जाएगा। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर। यहाँ पे किसी को कोई परेशानी? तो देखो आप लोगों ने गलत नहीं करना है। अगर सिंपल पूछा होता तो पी एल अपॉन ए आप लोग कर लेते। टैपर्ड बार आप लोगों से बोला गया तो आंसर किसके साथ चला जाता है four P L pi E D one D two के साथ आप लोगों का आंसर चला जाता है। चलो वेरी गुड, ठीक है, तो सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी नाइस। आगे चलते हैं 42 के साथ। What is the shear stress at the neutral axis in a beam of isosceles triangular section with a base of 40 mm and height 20 mm subjected to a shear force of 3 kilonewton. अब देखो इस क्वेश्चन के लिए आप लोगों को एक मिनट का टाइम देते हैं, फटाफट से आंसर्स करो इस क्वेश्चन का। मुझे उम्मीद है कि आप लोग जरूर आंसर्स करेंगे इस क्वेश्चन का। सभी लोग आंसर्स करके बताएँ आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए इस क्वेश्चन का। तो देखो आप लोगों से किसका शेयर स्ट्रेस पूछा गया है, ट्रायंगुलर सेक्शन के लिए बोला गया है। तो हमें पता है कि टाउ न्यूट्रल एक्सिस आप लोगों के पास कितना होता है four by three into tau average आप लोगों के पास होता है। टाउ मैक्स अगर आपसे बोला गया होता तो आप लोग क्या करते, tau max is equal to one point five into tau average हो जाता। अब जब हम लोग four by three into tau average की बात करते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं कि आपका क्या आ जाएगा, वी यू अपॉन एरिया आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब एरिया दिया गया है आपको, ट्रायंगुलर सेक्शन दिया गया है, तो एरिया इज इक्वल टू आपके पास कितना हो जाएगा one by two multiply by forty multiply by twenty आप लोगों के पास हो जाएगा। टू से ये टेन में कैंसिल हो जाएगा, आ-, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका फोर हंड्रेड एम एम स्क्वायर आप लोगों का आ जाएगा। तो क्या आ जाएगा four by three multiply by V U की बात करें तो आप लोगों के पास कितना आ रहा है थ्री, आप लोगों को थ्री किलो न्यूटन दे रखा है, इसको आप लोग न्यूटन में चेंज कर सकते हैं। अपॉन कितना आ जाएगा फोर हंड्रेड आ जाएगा, तो फोर का हंड्रेड से यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा। क्या आंसर आ रहा है आप लोगों का यहाँ से, यहाँ से देखिए तो आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है दस एम पी आंसर आ रहा है। तो इसका मतलब आंसर किसके साथ होगा, ऑप्शन नंबर सी के साथ आप लोगों का आंसर होगा।
क्लियर है यहाँ तक? वेरी गुड भाई, काफी लोगों ने 10 आंसर्स कैलकुलेट करा है, बहुत अच्छी बात है। जो खुद से कैलकुलेट कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छी बात है, एग्जाम में भी उनको काफी हेल्प मिलेगी। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The estimated time required to perform an activity is known as. किसी भी एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए जितना एस्टिमेटेड टाइम होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? इवेंट कहते हो, डमी कहोगे, ड्यूरेशन कहोगे या फ्लोट के साथ आप लोग आंसर्स को मार्क करेंगे। सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाएगा इस क्वेश्चन का। यस yes, हम लोग क्या कहते हैं कि कोई भी एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए जो टाइम पीरियड हम लोगों को लग-, देखने को मिलता है उसे हम लोग ड्यूरेशन कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखो ये पूरा चार्ट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैक्सिमम टोटल सेटलमेंट आपके आइसोलेटेड फाउंडेशन के लिए बोला गया है। तो देखो ये तीन चीज मैं आप लोगों को लिखा देती हूँ, कभी आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। अगर हम लोग आइसोलेटेड फुटिंग की बात करते हैं, सैंड और क्ले की अगर हम बात करें, सैंड और क्ले, तो ध्यान रखना सैंड का आप लोगों का 40 एम एम देखने को मिलता है। क्ले की बात करें तो 65 एम एम आप लोगों को देखने को मिलता है। तीन ही आप लोगों को याद रखने हैं। अगर हम राफ्ट फुटिंग की बात करते हैं तो आप लोगों को सैंड का हम लोगों को क्या देखने को मिलता है, 40 से 65 आप लोगों को देखने को मिलता है। और अगर हम क्ले की बात करते हैं तो क्ले में हम लोगों को कितना देखने को मिलता है, 65 टू 100 एम एम देखने को मिलता है। डिफरेंशियल सेटलमेंट की अगर बात करते हैं, डिफरेंशियल सेटलमेंट, अगर हम लोग डिफरेंशियल सेटलमेंट की बात करते हैं तो डिफरेंशियल सेटलमेंट में सैंड में आप लोगों को कितना देखने को मिलता है, 25 एम एम का सेटलमेंट देखने को मिलता है। और क्ले में अगर हम लोग बात करें तो क्ले में आप लोगों को कितना देखने को मिलता है, 40 एम एम आप लोगों को देखने को मिलता है। ये पूरी की पूरी टेबल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइसोलेटेड फुटिंग, राफ्ट फुटिंग और डिफरेंशियल। आइसोलेटेड में सैंड क्ले का ध्यान रखना है 40 65, राफ्ट का ध्यान रखना है सैंड। देखो आइसोलेटेड और राफ्ट तो आप लोग समझ सकते हैं कि सेम ही होता है। सैंड में 40 है तो यहाँ पे सैंड में 40 से 65, क्ले 65 तो 65 से 100, इसी तरीके से वेरिएशन से आप लोगों को दिया जाएगा। तो आइसोलेटेड और राफ्ट को तो याद करने की जरूरत नहीं है, एक याद है तो दूसरा ऑटोमेटिक करेक्ट कर लोगे आप लोग। बस आप ध्यान रखना है कि डिफरेंशियल सेटलमेंट में क्ले का 40 एम एम देखने को मिलता है, सैंड का 25। अब यहाँ पे आइसोलेटेड बोला गया है तो आंसर किसके साथ चला जाएगा, 65 एम एम के साथ। ये पूरी की पूरी टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी क्वेश्चन आया, आ सकता है। क्लियर है? तो दो आप लोगों ने ध्यान में याद नहीं भी रहते हैं तो चलेगा आइसोलेटेड एंड राफ्ट का, लेकिन डिफरेंशियल आप लोगों को याद रहना चाहिए। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इन हाई माउंटेनियस रीजन, अगर हम पहाड़ी इलाकों की बात करते हैं तो कौन सी टाइप ऑफ रूफ को जनरली रिकमेंड करते हो आप लोग अपनी बिल्डिंग के लिए? सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए इस क्वेश्चन का। तो देखो अगर हम लोग हाई माउंटेनियस रीजन्स की बात करें तो हम लोग कौन सी रूफ को जनरली यहाँ पे प्रेफर करते हैं, तो हम लोग कहते हैं कि टाइप ऑफ रूफ आप लोगों की कौन सी रूफ है, गैम्ब्रिल टाइप की रूफ को हम लोग जनरली यहाँ पे प्रेफर करते हैं। इस तरीके की रूफ आप लोगों को देखने को मिलती है हाई माउंटेनियस रीजन्स में। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। In which of the following pairs both trees yield softwood, इनमें से हमारी सॉफ्टवुड कौन सी है?
आंसर्स करें सभी लोग, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। यहाँ पे देखें तो दामोदर सिंह जी, अनवर जी, अजय कुमार जी, पवन सेगल जी, संजय कुमार जी, रिचा मिश्रा जी, सुमंता जी, अमन सिंह जी, संजय चौधरी जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। इस क्वेश्चन का आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए? एट सॉफ्टवुड बोला गया है, चीड़ एंड देवदार, वेरी गुड। तो 46 का आंसर जाएगा चीड़ एंड देवदार के साथ, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। 47 पे चलते हैं। The term string is used for, string जो टर्म है वो आप लोग कैसे यूज करते हैं? अंडर साइड ऑफ स्टेयर्स के लिए, outer projecting edge of the tread के लिए, sloping member which supports the step of the stairs के लिए, या ऑप्शन नंबर डी को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें फटाफट से, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। तपस कुमार जी, रवि मौर्य जी, रिचा मिश्रा जी, अदनान जी, शैलेंद्र सिंह जी, अजय कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। इस क्वेश्चन को आंसर्स मार्क करो, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। यस, स्ट्रिंग की अगर हम बात करते हैं तो a sloping member which supports the step of stair, option number C आप लोग का करेक्ट आंसर होगा। अगर हम लोग देखें तो कुछ स्ट्रिंग आप लोग को इस तरीके से देखने को मिलती है। ये हमारा एक स्लोपिंग मेंबर है जो कि क्या कर रहा है, स्टेयर्स को यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The stone whose crushing strength is maximum is, आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया है ऐसा कौन सा स्टोन है जिसकी क्रशिंग स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा आप लोगों को देखने को मिलती है? क्या ये ग्रेनाइट है, चॉक है, स्लेट है या सैंडस्टोन है? आंसर्स करें फटाफट से, आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए 48 का। तो देखो चौक, स्लेट, सैंडस्टोन, इनकी अगर हम बात करते हैं तो ये सेडिमेंट्री में ही आप लोगों के शामिल है। तो सबसे ज्यादा क्रशिंग स्ट्रेंथ किसकी देखने को मिलेगी? ग्रेनाइट की देखने को मिलेगी, और ग्रेनाइट आप लोगों की इग्नियस रॉक है। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The maximum number of steps in flight should generally be restricted to, आप लोगों को पता है फ्लाइट हम लोग किसे कहते हैं? अनब्रोकन सीरीज ऑफ स्टेप्स। इसमें आप लोगों से बोला गया है कि कितने नंबर ऑफ स्टेप्स मैक्सिमम होने चाहिए, इससे ज्यादा नहीं होने चाहिए। तो आंसर्स क्या जाएगा? देखो मिनिमम अगर पूछा होता तो 3 आप लोगों का होता, मैक्सिमम आपसे पूछ दिया गया तो 12 के साथ आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर। इसी तरीके से पिच की बात करें तो मिनिमम आप लोगों की 25 और मैक्सिमम की बात करें तो 40 आप लोगों का आंसर जाएगा। लास्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आंसर्स को मार्क करें सभी लोग, सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें। लास्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे कि which of the following cements contains maximum percentage of the dicalcium silicate. C two S आप लोगों को सबसे मैक्सिमम किसमें देखने को मिलता है? ओपीसी में देखने को मिलता है, लो हीट सीमेंट में देखने को मिलता है, रैपिड हार्डनिंग में देखने को मिलता है, या सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट को आप लोग आंसर्स मार्क करोगे। क्या आंसर्स होना चाहिए? सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें। आज का लास्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे।
यस yes, हम लोग इसे क्या कहते हैं? लो हीट सीमेंट कहते हैं और हम लोग कहते हैं कि डैम्स के कंस्ट्रक्शंस में जनरली ये लो हीट सीमेंट आप लोगों का प्रेफर होता है। यहाँ पे आप लोगों के 50 क्वेश्चंस ओवर होते हैं। होप सो आप लोगों को सेशन पसंद आया होगा। ठीक है? तो सभी स्टूडेंट्स क्लास को थोड़ा सा शेयर भी करते हुए चलें। और देखो मैंने आप लोगों को बोला गया, बोला है मैंने पहले से आप लोगों को कि आप लोग पढ़ाई को बिल्कुल डिसकंटिन्यू ना करें। अगर आप ऐसी कंटिन्यूटी में नहीं रहोगे तो जितनी भी चीज़ें आपने आज तक कवर करी हैं वो सारी चीज़ें आप लोग भूल जाओगे। तो आप लोगों की देखो तीन क्लासेस आप लोगों की चल रही है। अगर पूरे दिन में आप लोग थ्री आवर्स भी क्लासेस को देते हो और एक घंटा भी उसका रिवीजन कर लेते हो कि क्या क्या चीज़ें हम लोगों ने सीखी या खुद से एक घंटा थ्योरी में आप लोग दे देते हो तो कहीं ना कहीं आप लोगों को ज़्यादा हेल्प मिलेगी। फिर आप लोग कहोगे कि सिलेक्शन नहीं हो रहा, सिलेक्शन नहीं हो रहा, तो फिर अगर इस तरीके से कंटिन्यूटी आप लोग ब्रेक करोगे तो फिर कैसे सिलेक्शन होगा? और आप लोगों को पता ही है, ये चीज़ हम लोगों ने देखी भी है प्रैक्टिकली। हम लोगों ने लॉकडाउन में बहुत अच्छे से तैयारी करी थी, तो कहीं ना कहीं लास्ट में जो भी आप लोगों के एग्जाम्स हुए इन सभी में आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिली। चलिए, thank you so much and all the very best. Thank you.